नमस्कार, NewsStation में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि Banihal और Katra के बीच बन रही रेलवे लाइन की क्या स्थिति है। आइए हम आपको बताते हैं कि ओवरऑल, अ, जो लाइन है वो कहां से कहां तक जाएगी। तो यहां पर आप आसानी से देख सकते हैं कि किस तरीके से ये लाइन बिछाने का प्लान है। यहां पर हम आपको बता दें, बारामूला जो कि 1583 मीटर की ऊंचाई पर है, वहां से लेकर श्रीनगर जो हम कह सकते हैं 1592 मीटर की ऊंचाई पर है, यानी ये घाटी का हिस्सा है, लेकिन समुद्र तल से जो हम आपको ऊंचाई बता रहे हैं वो 1592 मीटर बता रहे हैं। और ये Banihal बारामूला 136 किलोमीटर, अ, की ये रेल लाइन पहले से बिछ चुकी है। तो यहाँ से श्रीनगर से काजीगुंड, काजीगुंड की जो ऊंचाई है समुद्र तल से अगर हम देखें तो 1723 मीटर है। और उसके बाद Banihal, Banihal में 1702 मीटर पर स्टेशन बना हुआ है। और ये जो लाइन है पूरी लाइन पड़ चुकी है, यहाँ पर ट्रेन भी चलती है। अब आगे का जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो हम कह सकते हैं Banihal से Katra के बीच में लाइन बिछाना, उस पर काम चल रहा है। यहां पर जो रेड लाइन आप देख रहे हैं, इस लाइन पर काम चल रहा है। Katra तक रेल लाइन बिछ चुकी है और यहां तक ट्रेन जाती है। यानी अब ये जो इलाका है इस पर काम चल रहा है, जबरदस्त तरीके से काम चल रहा है। और यहां पर हम कह सकते हैं कि ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं, क्योंकि ये पीर पंजाल का हिस्सा है, पीर पंजाल पर्वतमाला उसका हिस्सा है। और ये Katra Banihal रेल मार्ग बोलते हैं, 111 किलोमीटर, अ, लंबी लाइन ये पड़नी है जिस पर काम चल रहा है, जिस पर दो बड़े ब्रिज हैं, अंजी ब्रिज और Chenab Bridge. ये दोनों अपने आप में हम कह सकते हैं कि उल्लेखनीय ब्रिज हैं, इन पर जबरदस्त तरीके से काम हो रहा है। यहां पर जब ये रूट बन जाएगा तो निश्चित तौर पर हम कह सकते हैं कि श्रीनगर से लेकर Katra तक सीधी ट्रेन आएगी और उसके बाद मेन लाइन से जुड़ा हुआ है। तो हम कह सकते हैं श्रीनगर से Kanyakumari तक की जो स्थिति है वो साफ-साफ समझ में आएगी, क्योंकि आप श्रीनगर से चलेंगे और कहीं ट्रेन बदलने की जरूरत नहीं, सीधे Kanyakumari पहुंच सकते हैं। यानी भारतीय रेलवे के नेटवर्क से पूरा का पूरा जम्मू Kashmir जुड़ जाएगा। और इस पर लगातार काम किया जा रहा है, क्योंकि टेरेन ऐसा है जिसमें ढेर सारी सुरंगें बन रही हैं, साथ ही साथ बड़े-बड़े पुल बन रहे हैं। और उसमें एक और बड़ी चीज ये है कि ये जो इलाका है ये जोन 5 में आता है, यानी भूकंप के लिहाज से सबसे ज्यादा संवेदनशील इलाका है। लिहाजा यहाँ की जियोलॉजी अलग है, साथ ही साथ यहाँ जो इस्तेमाल की जा रही तकनीक वो अलग है। और अभी तक क्या हुआ है, अगर हम उसकी बात करें कि अभी तक जो काम हुआ है, अगर हम उसकी बात करते हैं तो हम आपको दिखाते हैं कि Chenab Bridge, जिसको, अ, हम कह सकते हैं जब ये बन जाएगा तो दुनिया का सबसे ऊंचा ब्रिज होगा, जिसका यहाँ आर्टिस्टिक व्यू हम आपको दिखा रहे हैं कि इस तरीके का ये ब्रिज बनना है। और ये चेनाब नदी पर बन रहा है, इस पर जबरदस्त तरीके का काम चल रहा है। और इस समय की स्थिति की बात करें तो क्या स्थिति है, वो आप देख सकते हैं, यानी ये वायडक्ट पोर्शन हम आपको दिखा रहे हैं किस तरीके का है। और ये कौड़ी इंड है, यानी कौड़ी इंड पर ये जो कंस्ट्रक्शन हो चुका है और इसके आगे अगर हम देखें तो यहाँ पर आर्क बन रहा है। ये दुनिया का सबसे ऊंचा आर्क ब्रिज होगा और इसके जबरदस्त चीजें ये हैं कि अगर हम इसकी अभी की स्थिति की बात करें, ये लेटेस्ट पोजीशन हम आपको दिखा रहे हैं, ये आर्क धीरे धीरे कंप्लीट हो रहा है। अब ये छोटा सा हिस्सा बीच में रह गया है, लेकिन ये काफी इंपॉर्टेंट है। और यहां पर हम आपको बता दें कि ये जो नदी है, नदी से ऊपर तक की अगर ऊंचाई की बात करेंगे आर्क की तो ये जबरदस्त है। और यहां पर जबरदस्त तरीके से हवाएं चलती हैं, जो हवाएं चलती हैं उनकी रफ्तार बहुत ज्यादा होती है, लिहाजा ये पुल जबरदस्त बनाया जा रहा है जिसमें कोई दिक्कत ना हो। और ये जो आर्च बनेगा इसी के ऊपर से जो है रेलवे लाइन जाएगी, ये रेलवे लाइन इसके ऊपर से जाएगी, तो ये अपने आप में अनूठा आर्च ब्रिज है। चलिए आगे की हम बात करते हैं तो यहां पर एक दूसरा ब्रिज, अंजी ब्रिज जिसकी हम बात करते हैं, अंजी खड्ड पर है, यानी रियासी के पास में है, उसकी क्या स्थिति है। अगर हम उसकी बात करें तो यहाँ पर क्या स्थिति है वो देखना चाहें तो अंजी ब्रिज के बारे में जो सबसे जबरदस्त चीज है, ये पहला ऐसा ब्रिज है जो first cable stayed rail bridge, यानी ऐसा रेल ब्रिज है जो केबल से जुड़ेगा। Main span of 290 metre length and 196 above bed level, और इसमें छियानबे केबल्स होंगी जिनसे इसको सपोर्ट किया जाएगा। चलिए अब हम आर्टिस्टिक व्यू देख लेते हैं, क्या किस तरीके के ब्रिज की हम बात कर रहे हैं। तो यहां पर बड़ी आसानी से आप देख सकते हैं कि किस तरीके का ब्रिज होगा। तो ये अंजी ब्रिज का हम आर्टिस्टिक व्यू दिखा रहे हैं कि कैसा होगा, यानी एक जबरदस्त तरीके का यहां पर पिलर है और उसके ऊपर अगर हम देखें तो ये रेल लाइन निकलेगी और यहां पर एक समझ सकते हैं कि उल्टा वाई शेप जो है बनेगा और जिसका काम चल रहा है। और इसकी अगर हम लंबाई की बात करें तो यहां से लेकर यहां तक, यानी जहां पर ये एक तरीके से पिलर है उस वहां तक 290 मीटर। और रेलवे लाइन से ऊपर तक की बात करें जहां से ये तार जुड़ेंगे जिनकी हम बात कर रहे हैं वो 193 मीटर ऊंचाई होगी। ये अपने आप में जबरदस्त ब्रिज है क्योंकि इंजीनियरिंग का नमूना है। और यहां से अगर रेलवे लाइन की बात करें, यानी खड्ड से रेलवे लाइन की टॉप की बात करते हैं रेलवे लाइन की, तो 196 मीटर, यानी ये एक चैलेंजिंग काम है, ये आसान नहीं है क्योंकि ये काफी जबरदस्त काम है। और यहां पर जो रेलवे लाइन बिछेगी यहां से आगे सीधा फिर सुरंग में चली जाएगी। और एक और चीज मैं आपको बता दूं, 111 किलोमीटर लंबे रेल मार्ग पर ज्यादातर हिस्सा जो है टनल से होकर जाता है। और हिमालय के इस इलाके में सुरंगें बनाना आसान नहीं है क्योंकि सुरंगें बनाने में एक खास चीज यहाँ पर ध्यान रखी जा रही है, क्योंकि लंबी लंबी सुरंगें हैं, लिहाजा एक सुरंग नहीं बन रही है, उसके पास में एक एस्केप टनल भी बनाई जा रही है। और ये दोनों टनल्स बनने का मतलब हुआ कि जितनी सुरंग बननी उसके डबल लंबाई की सुरंगें खोदी जाएंगी और वही काम चल रहा है। चलिए हम आपको आगे दिखाते हैं क्या स्थिति है। अब यहाँ पर अंजी ब्रिज का जो वायाडक्ट पोर्शन है उसका वर्क देखिए किस तरीके की स्थिति है, वो यहाँ पर दिखाया जा रहा है कि अभी की स्थिति है, लेटेस्ट है ये। और इसके बाद की अगर हम बात करते हैं तो निश्चित तौर पर कह सकते हैं कि ये मेन पायलान जो बन रहा है, यानी जिस पर यानी हम कह सकते हैं केबल्स को लगाया जाना है, वो यहाँ पर स्थिति क्या है, किस तरीके की स्थिति बन रही है, उसको यहाँ पर दिखाया जा रहा है। क्योंकि प्रोग्रेस सब जानना चाहते हैं कि इस इलाके में क्या प्रोग्रेस है, किस तरीके का काम चल रहा है, क्योंकि हर एक व्यक्ति जानना चाहता है कि आखिरकार हमारा पैसा लगाया कहाँ जा रहा है, क्योंकि हजारों करोड़ की ये योजना है, रेलवे दिन रात काम कर रही है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सामने सुरंग है, यानी यहाँ पर जो रेलवे लाइन पड़ेगी उसका लेवल ये होगा और उसके ऊपर एक बड़ा सा स्ट्रक्चर बनेगा जहां से ढेर सारे केबल पूरे ब्रिज को जोड़ेंगे। तो ये अपने आप में जबरदस्त है और इस तरीके के स्ट्रक्चर इस रेलवे लाइन की खासियत है। और ये जो लाइन होगी वो हम कह सकते हैं कि उसका लेवल बनेगा और सीधा सुरंग में ट्रेन चली जाएगी। तो ये अपने आप में जबरदस्त है। और इसके आगे की अगर हम बात करते हैं तो आगे क्या स्थिति है वो हम आपको दिखाएंगे। ये देखिए रियासी स्टेशन, जो रियासी कस्बा है वहां पर रियासी स्टेशन बनना है, तो उसकी स्थिति क्या है ये देखिए। ब्रिज नंबर 39 का व्यू दिखा रहे हैं, वहां पर किस तरीके का काम चल रहा है वो आप आसानी से देख सकते हैं। और ये काम लगातार जारी है, क्योंकि यहाँ दिक्कत ये होती है कि जब बारिश होने लगती है तो काम रुक जाता है, और या कोई दूसरी दिक्कत है तब काम रुक जाता है। जाड़ों में यहाँ पर काम करना मुश्किल होता है। तो ये सारी दिक्कतें हैं जिनका सामना करते हुए हम कह सकते हैं भारतीय रेलवे के इंजीनियर्स लगे हुए हैं, कोंकण रेलवे के इंजीनियर्स लगे हुए हैं, तमाम लोग इसमें काम कर रहे हैं। चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि सब स्ट्रक्चर ऑफ ब्रिज 39, ये जो है सब स्ट्रक्चर को कंप्लीट कर लिया गया है। मतलब सब स्ट्रक्चर की जब हम बात करते हैं तो हुआ कि पिलर्स सारे कंप्लीट हो गए हैं। ये देखिए, ये जबरदस्त पिलर हैं और इसमें अलग तरीके का सीमेंट इस्तेमाल किया जाता है। जो इसका मटेरियल होता है उसको एक एक चीज को चेक करना पड़ता है, आसान नहीं है, क्योंकि इस तरीके का अगर स्टेशन आप बना रहे हैं ऐसे इलाके में जहां पर लगातार भूकंप के झटके आते हैं और कोई बड़ा भूकंप आ सकता है, इस तरीके की स्थिति हो तो उसके लिए मजबूत स्ट्रक्चर बनाना बहुत जरूरी है। तो यहाँ जो आप देख रहे हैं ये लेटेस्ट पोजीशन है जिसको मैं आपको दिखा रहा हूं, और पूरी कोशिश है कि ये सारे स्ट्रक्चर जल्द से जल्द कंप्लीट हों। चलिए अब हम यहाँ के चैलेंजेस बताते हैं, किस तरीके के चैलेंजेस हैं, क्योंकि जब चैलेंजेस की बात करते हैं तो हम निश्चित तौर पर कह सकते हैं ये हिमालय का वो इलाका है जहां पर एक बड़ा भूकंप कभी भी आ सकता है। अगर हम वैज्ञानिकों की बात करें, खासतौर पर जियोलॉजिस्ट की बात करते हैं, तो उनका कहना है ये जोन फाइव है और ये इलाका एक बड़े भूकंप का इंतजार कर रहा है। बड़े भूकंप से जब हम बोलते हैं तो इसका मतलब बहुत सीधा होता है, साढ़े आठ या नौ के मैग्नीट्यूड का भूकंप, यानी रिक्टर, रिक्टर स्केल पर अगर हम बात करें तो निश्चित तौर पर हम कह सकते हैं ऐसा भूकंप जो बहुत सी चीजों को तहस नहस कर देगा। एक लंबे समय से Kashmir में बड़ा भूकंप नहीं आया है, लिहाजा सबको डर भी है। तो इस वजह से जो स्ट्रक्चर बनाए जा रहे हैं वो काफी मजबूत बनाए जा रहे हैं। साथ ही साथ ये देखा जा रहा है कि उसमें लागत पर भी अंकुश रहे, ऐसा नहीं कि आप ढेर सारा पैसा है आपके पास खूब खर्च कर लीजिए, लेकिन फिर भी कीमत बढ़ती चली जाती है। तो यहाँ पर तमाम चीजें हैं, क्या है चैलेंजेस जिनकी बात की, इनएक्सेसिबल साइट्स की हम बात करते हैं, और साथ ही साथ यहाँ पर कुछ जो दिक्कतें रही हैं उसका ये जिक्र यहाँ पर किया जा रहा है कि किस तरीके से क्या-क्या दिक्कत रही है। अगर हम उसकी बात करते हैं तो यहाँ पर क्या है, very difficult geology of young Himalayan mountain, ये दिक्कत हर जगह पर है। Repeated PIL in high court में लोग मामला डाल देते हैं क्योंकि ये आतंकवाद से ग्रसित इलाका है। तमाम लोग जो जिनके वेस्टेड इंटरेस्ट हैं वो कहीं हाई कोर्ट चले जाते हैं, कहीं अलग-अलग जगहों पर काम को रोकने की कोशिश करते हैं। ये 2008 से 16 में ये सब हुआ, लेकिन ये सारी चीजें वो कर ली गई। लॉ एंड ऑर्डर के इशू भी हैं, कहीं-कहीं थोड़ा आतंकवाद से प्रभावित इलाका है। एक्सट्रीम वेदर कंडीशन, बारिश होती है बड़ी झमाझम होती है, स्नोफॉल होता है तो जबरदस्त होता है, और कोविड नाइन्टीन ने थोड़ा और दिक्कत खड़ी कर दी। तो निश्चित तौर पर हम कह सकते हैं कि ये जो कोविड नाइन्टीन है उसकी वजह से दिक्कत है, लेकिन इसमें परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन की जब वैक्सीन आ जाएगी तो निश्चित तौर पर काम तेजी पकड़ लेगा। और चलिए अब हम आगे की बात करते हैं, तो यहाँ पर निश्चित तौर पर तमाम चीजों को हम फिर से दिखाना चाहेंगे। रियासी स्टेशन का जो स्ट्रक्चर है वो देखिए किस तरीके का है, और उसके बाद हम यहाँ पर दिखा रहे हैं अंजी ब्रिज की क्या कंस्ट्रक्शन की स्थिति है, और ये आर्टिस्टिक व्यू हम दिखा रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पर Chenab Bridge का वायडक्ट पोर्शन की लॉन्चिंग को हम दिखा रहे हैं। और इस समय क्या स्थिति है, अगर हम देखें Chenab Bridge, जिसको एक तरीके से हम कह सकते हैं दुनिया का सबसे ऊंचा आर्च ब्रिज होगा ये, उसका कंस्ट्रक्शन देखें तो निश्चित तौर पर कहा जा सकता है तेजी पकड़ चुका है। और कोविड के मामले में थोड़ा सा दिक्कत जरूर है, लेकिन काम तेजी पकड़े हुए है। और अगर हम भारतीय रेलवे की बात करें तो भारतीय रेलवे का कहना है कि ये पूरा काम 2022 तक कंप्लीट कर लिया जाएगा, यानी 2022 तक हम कह सकते हैं Katra Banihal का जो रास्ता है वो रेल मार्ग से आप तय कर सकते हैं। सीधा सीधा Kashmir वैली जाना हो तो आप दिल्ली से बैठेंगे और सीधे श्रीनगर उतरेंगे, रेलवे लाइन के जरिए पहुंचेंगे। आप सीधी हम कह सकते हैं ट्रेन पकड़कर श्रीनगर पहुंच पाएंगे 2022 में।